सामने हैं, ये तस्वीरें दिखा रही हैं हमारे देश के खास मेहमान Emmanuel Macron, France के राष्ट्रपति, इस वक्त देश की धरोहर, देश की इतिहास को निहारते हुए आमेर के किले में इस वक्त मौजूद हैं। पूरा फ्रेंच जो प्रतिनिधिमंडल है वो सभी इस वक्त इमैनुअल मैक्रों के साथ हैं और उनकी अगवानी करने के लिए विदेश मंत्री एस जयशंकर मौजूद हैं, उप मुख्यमंत्री भी यहां पर मौजूद। आपने देखा दिया कुमारी को भी, और इन तस्वीरों के जरिए ये साफ तौर पर समझा जा सकता है कि बारीकी जान रहे हैं, समझ रहे हैं भारत के कल्चर को। और ये जो कलाकृतियां हैं या ये हस्तशिल्प के जो कार्य हैं उनको भी देखते हुए और बिल्कुल एक एक चीज को जानते हुए, समझते हुए कि हाँ देखिए इसी कूची से ये पेंटिंग, ये हस्तकला, ये हस्तशिल्प तैयार किया जाता है, और बताते हुए कि किस तरह से हम इसमें रंग भरते हैं, किस तरह से एक सफ़ेद शीट पर एक ऐसी कलाकृति, एक ऐसी आकृति तैयार कर देते हैं, बना देते हैं। तो ये यहाँ पर जो मौजूद हैं वेंडर्स, उन्होंने बताया कि देखिए इससे हम ये कलाकृति करते हैं। और ख़ुद वहाँ एमैनुअल मैक्रों ने ये अपने साथियों को भी दिखाया। और फिर यहाँ पर चूँकि ट्रांसलेटर की भी ज़रूरत होती है तो ट्रांसलेटर के ज़रिए भी बहुत अच्छे तरीके से बताया जा रहा है, समझाया जा रहा है कि आखिर इसका ऐतिहासिक महत्व क्यों है। क्योंकि ये भी यहाँ पर जानना ज़रूरी हो जाता है कि पूरे राजस्थान में जितने पर्यटक, जितने सैलानी आते हैं विदेश से, उसमें से सबसे बड़ा हिस्सा फ्रांस के ही टूरिस्ट का होता है। फ्रांस के ही पर्यटक और सैलानी बड़ी संख्या में आते हैं और न सिर्फ यहाँ के इतिहास को समझा रहे हैं या फिर बताना चाह रहे हैं कि आखिर क्या वजह है, क्या कारण है कि फ्रांस के लोगों की पसंदीदा जगह राजस्थान है। बाकी तमाम पर्यटकों की पसंदीदा जगह राजस्थान है और राजस्थान ही वो प्रदेश है जो सबसे ज़्यादा पर्यटकों की आमद के लिए एक तरह से कहें कि लगातार नए आयाम बनाता जा रहा है। और आमेर का किला, क्योंकि राजस्थान में अगर आप आते हैं तो राजस्थान की पहचान धोरों से है, चाहे वो जैसलमेर और बाड़मेर की हो। और राजधानी जयपुर में अगर जिक्र आता है तो आमेर के किले का जिक्र, या राजस्थान का ही अगर जिक्र आता है तो आमेर के किले का जिक्र किए बगैर कोई नहीं इसको झुटला सकता है या इसको नकार सकता है। आमेर के किले में राजशाही ठाट बाट के साथ हाथियों पर सवार होकर, जिस तरह से नीचे से ऊपर तक हाथी पर सवार होकर पूरे किले को निहारते हुए टॉप पर जाया जाता है, वो भी अपने आप में एक अलौकिक अनुभूति होती है। और ये समय बिता रहे हैं, ये जो तमाम टूरिस्ट जब भी आते हैं तो उस दौरान भी ये वेंडर्स या ये जो लोग कलाकार जो राजस्थान की संस्कृति को आगे लेकर जा रहे हैं, इस पेंटिंग के जरिए बताते हुए कि कैसे हम इन निर्जीव, इन सफेद कागजों में रंग भरते हैं। और देखिए इमैनुअल मैक्रों भी पूरा इंटरेस्ट लेते हुए, समझते हुए कि कैसे आपने ये चित्रकारी, ये चित्रकला की है, यहाँ ट्रांसलेटर के जरिए बताते हुए बिल्कुल बारीकी से कि किस तरह से पेंट को ब्रश करते हुए किस तरह से स्केच यहाँ पर किया जाता है। वहां पे पीछे इशारा भी किया जाए कि एक बार बनाकर दिखाइए, तो देखिए शायद ये सैंपल भी साफ तौर पर यहाँ पर बनाकर देखिए दिखाने की कोशिश, और अपने बाकी साथियों से भी इमैनुअल मैक्रों चीज़ों को जानते हुए, समझते हुए भारत के इतिहास को, राजस्थान की कल्चर को, और चूंकि हमारे मेहमान हमारे देश में पधारे हैं, वो कलर भी दिखा दे। देखिए ये वो कलर है, ये वो कलर है जिससे ये कलाकारी, ये पेंटिंग की जाती है, और ये अपने आप में एक अद्भुत,
Your hand, sir, your hand, your hand. Thank you.
Yeah, they use this to do that. And this is, oui.
एक बार पूछते हैं अपने सवाल को, जो जवाब आता है उसके बाद फिर आपस में डिस्कस भी कर रहे हैं, यानी समझने की कोशिश है
They want us to move a little quickly. They've been telling me, I'm sorry.
कि आखिर क्यों Rajasthan खींचता है तमाम विदेशी पर्यटकों को, देसी सैलानियों को।
So can I quickly show him the others very, very quickly? So he has come also from Udaipur. They used to make
अब अगले पड़ाव पर आते हुए आगे की ये
swords, and this is all done in iron, and then with silver wire, they decorate all of this. And now they're making cutlery because we don't use swords anymore. We don't need armor. They make chainmail armor.
तो अब ये कलाकारी ornaments की है, ये jewellery की कलाकारी है, ये किस तरह से आभूषण तैयार किए जाते हैं, ये उसका stall है, ये उसी से जुड़े हुए कलाकार हैं, हाथों के कमाल से जो
Again, a technique that has been going on for many, many, many years. And this is all traditional artistry. And we teach it at our institute as well. And new modern designs. This is all, because now you cannot make swords.
खासतौर पर महिलाओं के लिए
So this is what they used to make earlier.
ये आभूषण तैयार करते हैं, उसी की ये झलक यहां पर देखते हुए, और बिल्कुल पलक झपकाए बगैर देखते हुए, निहारते हुए, सवालों को भी शांत नहीं रख रहे।
But now, of course, they make multiple other things.
जो भी सवाल इमैनुअल मैक्रों के मन में आ रहा है, जहन में आ रहा है, वो तुरंत उसको पूछते हुए भी, और यहाँ पर बराबर में उनकी अगवानी के लिए, उनको सारी जानकारी देने के लिए वहाँ पर भारत की तरफ से बताया जा रहा है। और देखिए ये वो भी एक प्राचीन रूप या कहें कि इतिहास में जिसकी एक पहचान रही है, चूंकि राजस्थान वीरों की धरा है और इसी वीरों की धरा में जो मुकुट हुआ करता था, जब लड़ाई के लिए योद्धा जाया करते थे तो मुकुट किस तरह का पहनते थे, किस तरह से उनके ऊपर
Can I quickly just take you?
This is the pottery of Rajasthan and very important.
तमाम तरीके से सुरक्षा के लिए कवच बनाए जाते थे, कवच किस तरह से बनते थे, कैसे वो protection करते थे।
You see, this is the material used. It's not made of terracotta, but it's made with quartz powder, glass powder, and this is a kind of mud, and this is a gum which is mixed, and polycarbonate which is mixed.
अब ये पॉटरी, ये बिल्कुल pottery पर कैसे कलाकारी की जाती है वो भी यहाँ पर साथ ही साथ सैंपल देते हुए, बिल्कुल live Demo देते हुए कि अगर ये सफ़ेद तश्तरी होती है फिर उसको किस तरह से रंग बिरंगा किया जाता है, उसमें जान छिड़की जाती है।
This is how it's made. All natural and traditional. Yet and they learn, and then
और ये चाहे फूलदान आप देख लीजिए, तश्तरी प्लेट्स देख लीजिए, घर पर किचन में ज़रूरी साज सामान जो होते हैं उनको किस तरह से यहाँ पर तैयार किया जाता है वो भी यहाँ समझते और जानते हुए।
like this, and then they And then if you see all the fretwork,
और देखिए नमस्कार भी इमैनुअल मैक्रों वहाँ पर धन्यवाद नमस्कार भी करते हुए जाते हुए, जाहिर तौर पर भारत से पुराना रिश्ता फ्रांस का एक अटूट रिश्ता। अब अगले स्टॉल पर जब पहुंचे हैं तो दोनों हाथ जोड़कर इमैनुअल मैक्रों ने भारतीय संस्कृति में ही
it was largely so that
अभिवादन किया। और चूंकि इमैनुअल मैक्रों हमारे देश के मेहमान हैं, इस वक्त राजस्थान की धरा पर वो पधारे हैं, हमारे देश हमारे पावने पहना पधारे हैं, तो ये हमारे लिए गर्व की बात है और उनकी अगवानी करना, उनकी मेहमान नवाजी करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और ये एक बहुत ही बेहतरीन पल, जो यहाँ पर वेंडर हैं, जो यहाँ संचालक हैं, उनसे उनका मोबाइल मांगा और कहा कि देखिए इनके साथ मेरी फोटोग्राफी लीजिएगा या वीडियो, शायद उन्होंने कहा कि बनाइएगा। और ये भी एक अपने आप में एक आत्मीयता दर्शाते हुए कि फ्रांस और भारत के बीच में रिश्ते कितने प्रगाढ़ हैं। रिश्तों की जो गर्माहट है वो इस वक्त साफ तौर पर चेहरों की मुस्कान से और जो संकेत दिए जा रहे हैं। अभी तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात होगी, थोड़ी देर बाद मुलाकात होगी, क्योंकि अब यहां से जंतर मंतर पहुंचेंगे इमैनुअल मैक्रों तो वहां पर अगवानी करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मौजूद होंगे और फिर एक भव्य रोड शो निकलेगा जिसको शोभा यात्रा का नाम दिया गया है। तब तो आप समझ सकते हैं कि क्या गर्मजोशी होगी जब प्रधानमंत्री उनके साथ होंगे। लेकिन इमैनुअल मैक्रों जो कि सीधा अभी फ्रांस से पहले जयपुर पहुंचे और वहां आमेर के किले में आए हैं, देखिए अब अगले पड़ाव पर वो आए हैं। ये स्टोन्स हैं, इन स्टोन्स को भी बताते हुए, दर्शाते हुए इनका क्या महत्व होता है, किस तरह से इनको सजावट के लिए इस्तेमाल किया जाता है, क्या ये अपने आप में एक अद्भुत।
we at IICD teach our
और अब ये चूंकि ज्वेलरी की भी शॉप है, यूं कहें कि ऑर्नामेंट्स की शॉप है, यहाँ पर गले के हार हैं, कानों के झुमके हैं, उनको भी दिखाते हुए और बिल्कुल राजस्थानी परिधान में ये बैठे हुए साहब जो बता रहे हैं कि ये झुमका यहाँ पर तैयार किया है, ये सजाने की
he's made M.
और यहाँ बीच में देखिए हल्का फुल्का हंसी के पल भी देखने को मिल रहे हैं। बिल्कुल खुशनुमा अंदाज में ये पूरी मुलाकात का दौर चल रहा है और ये लाइव तस्वीरें इस वक्त आपके सामने। और इससे पहले ये जो आपकी दाईं तरफ की स्क्रीन पर तस्वीरें देख रहे हैं, ये पहले की तस्वीरें जब इमैनुअल मैक्रों यहां पर पहुंचे और इस दौरान किस तरीके से देश के युवाओं ने वहां पर स्वागत किया इमैनुअल मैक्रों का, और ये अपने आप में दर्शा रहा है भारत और फ्रांस के रिश्ते एक नए आयाम की ओर जाते हुए। फिलहाल एक छोटे से ब्रेक का वक्त हुआ है।